हेलो दोस्तों क्या हाल है आप सब के तो काफी बार जैसे न्यू ड्राइवर्स होते हैं या फिर हम कभी जैसे भी गाड़ी चलाना शुरू करते हैं तो मैं इमानता हूं कि अगर हमें माइलेज एफिशेंसी चाहिए तो यह टायर्स की जो हवाय वो प्रेशर है टायर प्रेश या 35 क्या सही है तो उसके लिए अब मैं आपको एक चीज बताता हूं कि हर कार के अकॉर्डिंगली उनमें दिया होता है जैसे कि हम आपको दिखाता हूं आप अपना राइट साइड कर जो डोर खोलेंगे उसके वहीं पर एक स्लिप लगी होती है अगर आप देख पा रहे ह लेकिन अगर आपने उसकी डाइमेंशन में अगर मालो 205 वाला डलवाया तो उसके अकॉर्डिंग की कितनी उसमें टायर प्रेशर होना चाहिए ठीक है तो उसके अंदर यहां जैसे दिया हुआ है कि यहां पर अगर आप देखोगे तो 33 33 अगर आपका नॉर्मल 205 और 60 आर 16 का टायर है और अगर 215 60 आर 60 आर 16 का है तो 33 ही होना चाहिए यह है हमारे फ्रेंट वील्स का और यह हमारे बैक वील्स का ठीक है और वो भी अकॉर्डिंग टू अगर सिरफ नॉर्मली चार बंदे हैं अगर आपको दिख रहे हो तो और अगर इनके 4 प्लस 1 5 बंदे हैं और साथ में लगे जाए तो अब उस प्रेशर को 36 रखें फ्रंट में और बैक में आप रखें 41 और अपकॉर्डिंग टू यॉर टायर डायमेंशन जैसे कि जो भी टायर की कन्फिग्रेशन है उसके रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं जैसे अब मैं दिखाता हूं कि हमारी ग अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो यह ट्राइड एंटेस्टीट चीज होती है तो यह सबसे बेस्ट करती है तो इसके अंदर यह हमारी कंफिग्र वह है तायर का साइज तो इसमें आप फ्रंट में 33 रखें और बैक में 33 अगर आप नॉर्मल चार लोग चलते हैं त साथ में लगेज भी कैरी कर रहे है तो आप फ्रंट में 36 और बैक में 41 आप यूज कर सकते हो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना तो आप यहां पर हर गाड़ी में दिया होता है कंपनीज के तरफ से क्योंकि उन्होंने हर चीज ट्राइड इंटे सनित्छा कर दोड़ियो कत बारो कर दो श्राइड डरote